हेलो बच्चों कैसे हो आप सभी आईए हम अपनी exercise को continue करते हैं exercise 8.2 question number second third part हमारे पास statement क्या गिवन है बच्चा sin 2a is equal to 2 sin a हमें 4 option गिवन है हमें बताना है कौन सा option इस equation को satisfy करेगा ठीक है देखिए first option हमारे पास क्या है 0 degree second option हमारे पास क्या है 30 degree third option हमारे पास क्या है 45 degree and fourth option हमारे पास क्या है 60 degree अब देखिए सबसे पहले मैं first option से ही चलती हूँ first option हमारे पास angle क्या है 0 degree that means a की value हमारे पास क्या है 0 यहाँ पे आजेगा sin 2 into में 0 is equal to 2 sin a क्या हम हमने मानना है 0 degree 0 ठीक है अब देखिए sin 0 की value हमारे पास क्या होती है 0 तो 2 into में 0 0 sin 0 की value 0 तो यह हमारे पास क्या आजेगा 0 is equal to अब यहाँ पे देखिए sin 0 की value 0 0 into में 2 0 तो यह हमारे पास satisfy हो गया 0 is equal to 0 that means हमारे पास first option is our answer देखिए जैसे next देखिए अगर मैं यहाँ पे 45 angle रखती हूँ अगर मैं let करती हूँ जो हमारे पास a है वो 45 degree है चीक है अब यहाँ पे देखिए sin 2 into में a a हमने क्या मानना है 45 degree 45 is equal to 2 sin a a क्या है 45 degree अब देखिए 2 into में 45 90 यहाँ पे क्या होजेगा sin 90 चीक है is equal to 2 sin 45 degree 2 sin 45 degree अब देखिए sin 90 की value हमारे पास क्या होती है 1 यह हमारे पास क्या आजेगा 1 is equal to 2 into में sin 45 degree sin 45 degree की value क्यों होती है 1 upon root 2 अब देखिए इस तरफ हमारे पास 1 है इस तरफ हमारे पास क्या है 2 upon root 2 यह दोनों equal नहीं है इसलिए हमारे पास यह answer नहीं हो सकता ठीक है ऐसी हम 30 degree पे चेक करेंगे 60 degree पे चेक करेंगे ठीक है सिर्फ हमारे पास 0 degree A की value ऐसी है जहां पे यह equation satisfy होगी ठीक है बच्चों अब देखिए बच्चा next part देखिए fourth part हमारे पास statement क्या given है 2 tangent 30 degree upon 1 minus tangent square 30 degree चीक है अब tangent 30 की value हमारे पास क्यों होती है 1 upon root 3 तो यहाँ पे हमारे पास क्यों होजगा 2 into me 1 upon root 3 upon 1 minus tangent square 30 degree tangent 30 की value 1 upon root 3 तो 1 upon root 3 का square होजगा चीक है क्यों होजगा 1 minus 1 upon root 3 का square चीक है बच्चों आप देखिए इसको solve करेंगे 2 upon root 3 upon root 3 3 का square हमारे पास क्यों होजगा 3 1 minus 1 upon 3 चीक है 2 upon root 3 upon आलसे हम ले लेंगे 3 3 into me 1 3 minus 1 3 minus 1 2 तो 2 upon root 3 upon 2 upon 3 चीक है अब इसको solve करेंगे 2 upon root 3 3 उपर चला जाएगा 3 upon 2 चीक है 2 से 2 cancel 3 कौम कैसे लिख सकते है root 3 into me root 3 1 root 3 से 1 root 3 cancel तो answer हमारे पास क्या आजएगा root 3 अब देखिए हमारे पास 4 option given है अब देखिए जो tangent 60 degree होता है बच्चा जो 3rd option है tangent 60 की value हमारे पास क्या होती है root 3 that means ये जो equation है इसकी value root 3 आई है वो कब होती है जब tangent 60 होता है root 3 तो 4th question का option हमारे पास क्यों हो जेगा 3rd correct ठीक है बच्चों अगर आपको कुछ भी doubt हो तो please मुझे comment section में बताईए अगर वीडियो अच्छी लगे तो please इसको like कीजिए channel को subscribe कीजिए thank you